साथियों, पढ़ो ऑनलाइन पर आपका स्वागत है। अब पढ़ना और याद रखना होगा आसान चित्रों और ट्रिक्स द्वारा सभी सरकारी नौकरियों की तैयारी के लिए एक बेहतरीन प्लेटफॉर्म। चलिए शुरू करते हैं।
नमस्कार साथियों, स्वागत करते हैं आपका आपके अपने YouTube channel पढ़ो ऑनलाइन पर। राजस्थान अपवाह तंत्र। जैसा कि हम जान चुके हैं कि जो राजस्थान अपवाह तंत्र है उसको तीन भागों में बांटा गया है, अंतः प्रवाह तंत्र, अरब सागर प्रवाह तंत्र और बंगाल की खाड़ी प्रवाह तंत्र। तो राजस्थान अपवाह तंत्र के पार्ट फर्स्ट में हमने जाना था अंतः प्रवाह तंत्र की नदियों के बारे में। पार्ट सेकंड और पार्ट थर्ड में हमने जाना था अरब सागर प्रवाह तंत्र की नदियों के बारे में। और आज के इस पार्ट फोर में हम जानने वाले हैं बंगाल की खाड़ी प्रवाह तंत्र की नदियों के बारे में। तो इस प्रवाह तंत्र की जो प्रमुख नदियां हैं उसमें सबसे महत्वपूर्ण चंबल नदी है, बनास नदी है। बनास नदी चंबल नदी की ही सहायक नदी है, गंभीर नदी है और बाणगंगा नदी है। तो चलिए शुरू करते हैं चंबल नदी से। चंबल नदी राजस्थान राज्य की वर्ष भर बहने वाली प्रमुख नदी है। चंबल नदी राजस्थान की एकमात्र नित्य वाहिनी नदी है जो निरंतर बहती रहती है और राज्य की सबसे लंबी नदी है और राज्य की सर्वाधिक जलापूर्ति करने वाली नदी है। चंबल और उसकी सहायक नदियों का जो कुल अपवाह क्षेत्र है वह राजस्थान के कुल अपवाह क्षेत्र का बीस पॉइंट उनतीस प्रतिशत है। चंबल नदी का पौराणिक महत्व भी है जिसका उल्लेख महाभारत में भी मिलता है। चंबल नदी का जो उद्गम है वह मध्य प्रदेश के इंदौर जिले के महू के निकट जनानपाव पहाड़ी विंध्याचल पर्वतमाला से होता है। अपवाह क्षेत्र मध्य प्रदेश के मंदसौर जिले से चंबल नदी राजस्थान में चित्तौड़गढ़ में स्थित चौरासीगढ़ दुर्ग के पास से राजस्थान में प्रवेश करती है और दक्षिण पूर्वी राजस्थान चित्तौड़गढ़, कोटा, बूंदी, सवाई माधोपुर, करौली व धौलपुर में बहती हुई उत्तर प्रदेश में इटावा के निकट मुरादागंज के समीप यमुना नदी में जाकर मिल जाती है। चंबल नदी बहते हुए सवाई माधोपुर से धौलपुर जिले तक राजस्थान व मध्य प्रदेश की सीमा बनाती है। जो चंबल नदी है वह सवाई माधोपुर, करौली, धौलपुर में राजस्थान और मध्य प्रदेश के बीच में सीमा का निर्धारण करती है। यह एकमात्र नदी है जो अंतर्राज्यीय सीमा राजस्थान मध्य प्रदेश बनाती है।
चंबल नदी मध्य प्रदेश से होते हुए राजस्थान और उत्तर प्रदेश तक तीन राज्यों में बहती है और आखिरी में उत्तर प्रदेश में जाकर यमुना नदी में विलीन हो जाती है और यमुना नदी गंगा नदी में जाकर विलीन होती है और जो गंगा नदी है, फिर वह बंगाल की खाड़ी में जाकर विलीन होती है। चंबल नदी को उसकी विशेषताओं के आधार पर कई उपनामों से जाना जाता है। चंबल नदी को चर्मण्वती नदी के नाम से जाना जाता है। चर्मण्वती चंबल नदी का प्राचीन नाम है और इसका उल्लेख भी महाभारत काल में मिलता है। महाभारत के अनुसार राजा रंतीदेव ने चंबल नदी के तट पर अनेक यज्ञों का आयोजन किया था, जिनमें अनेक पशुओं की बलि दी जाती थी। रंतीदेव के यज्ञों में नदी तट पर जो आर्द्र चर्म राशि इकट्ठा हो जाती थी, इसी से इसका नाम चर्मण्वती पड़ा। तो चर्म का मतलब चमड़ा, स्किन होता है। ऐसी नदी जिसके किनारे पर चमड़ा सूख जाता है, इस वजह से चंबल नदी का जो प्राचीन नाम था वह चर्मण्वती नदी था। चंबल नदी को राजस्थान की कामधेनु भी कहते हैं, क्योंकि यह राजस्थान राज्य की सर्वाधिक जलापूर्ति करने वाली नदी है। चंबल नदी को बारहमासी नदी भी कहते हैं, क्योंकि यह बारह महीने तक लगातार बहती रहती है। चंबल नदी को नित्यवाही नदी भी कहते हैं, क्योंकि चंबल नदी का जो प्रवाह है वह निरंतर ही बहता रहता है। केशव राय पाटन, जो कि बूंदी में एक प्राचीन नगर है और राजस्थान के कोटा शहर से 22 किलोमीटर दूर चंबल नदी के तट पर स्थित है। इस केशव राय पाटन के पास चंबल नदी का जो पाट है, इसकी जो चौड़ाई है और विस्तार है, वह अधिकतम हो जाता है और गहराई भी बहुत अधिक हो जाती है। राजस्थान का प्रमुख शहर कोटा चंबल नदी के किनारे पर ही स्थित है। कोटा शहर को राजस्थान का कानपुर भी कहा जाता है, क्योंकि यह एक औद्योगिक नगरी भी है। इस वजह से इसको राजस्थान का कानपुर भी कहते हैं। तो यह प्रश्न भी परीक्षा में पूछ लिया गया है कि राजस्थान का कानपुर किस शहर को कहते हैं, तो उसका सही जवाब कोटा होगा। चलिए अब जानते हैं कि चंबल नदी की जो लंबाई है वह कितनी है। चंबल नदी राजस्थान राज्य की बहाव क्षेत्र की दृष्टि से सबसे लंबी नदी है और जो चंबल नदी है उसकी जो नवीनतम लंबाई है वह एक हज़ार इक्यावन किलोमीटर, 1051 किलोमीटर है, जिसमें यह मध्य प्रदेश में 320 किलोमीटर का सफ़र तय करती है और राजस्थान में 322 किलोमीटर का सफ़र तय करती है।
जैसा कि अभी हमने जाना कि यह तीन राज्यों से होकर गुजरती है, मध्य प्रदेश, राजस्थान वे उत्तर प्रदेश। तो इन तीनों राज्यों की जो चंबल नदी की जो बहाव लंबाई है, वह 252 किलोमीटर है और उत्तर प्रदेश में जो चंबल नदी की लंबाई है, वह 157 किलोमीटर है और जो चंबल नदी की पुरानी लंबाई है, वह नौ सौ सड़सठ किलोमीटर है, जिसमें से यह राजस्थान में 135 किलोमीटर तक प्रवाहित होती थी। गत परीक्षाओं में यह प्रश्न पूछा गया है कि एलिनिया सिंचाई परियोजना किस नदी के किनारे पर स्थित है, तो उसका सही जवाब होगा चंबल नदी के किनारे पर। और चंबल नदी राजस्थान में सर्वाधिक अवनलिका अपरदन होता है और राजस्थान में जो चंबल बेसिन है वह उत्खात स्थलाकृति के लिए भी प्रसिद्ध है। यह प्रश्न भी REET की परीक्षाओं में और गत परीक्षाओं में पूछा गया है। तो जानते हैं यह अवनलिका अपरदन क्या होता है। जब ढाल की ओर नदी बहती है तो वह मिट्टी के कणों को उखाड़कर बहा ले जाती है और इससे अवनलिकाएं बन जाती हैं और धीरे-धीरे गहरी और चौड़ी होकर विस्तृत क्षेत्रों में फैल जाती हैं। इसी को अवनलिका अपरदन कहते हैं। चंबल नदी का तीव्र ढाल वाला क्षेत्र है। चंबल नदी का तीव्र ढाल वाला क्षेत्र जो कि चंबल नदी के द्वारा गहरे गड्ढों से निर्मित है, उसे उत्खात स्थलाकृति कहा जाता है। चंबल नदी क्षेत्र में उत्खात स्थलाकृति बीहड़ एवं गहरे गड्ढों वाले क्षेत्र को डांग क्षेत्र भी कहते हैं। जो बीहड़ क्षेत्र है वह सवाई माधोपुर, करौली और धौलपुर तक फैला हुआ है। चंबल नदी की जो प्रवाह प्रणाली है उसका आकार वृक्षाकार है। एक वृक्ष की तरह चंबल नदी की कई शाखाएँ फैली हुई हैं। इस वजह से चंबल नदी का जो प्रवाह है वह वृक्षाकार है, जिसका बहाव दक्षिण से उत्तर की ओर है। चंबल नदी कई जलीय जीवों की संरक्षित स्थली भी है, जिसमें सबसे महत्वपूर्ण है घड़ियाल, डॉल्फिन या गंगाई सूंस, ऊद बिलाव, लूथरा लूथरा। यहाँ पर यह ध्यान रखने योग्य है कि जो डॉल्फिन है या गंगाई सूंस है वह हमारा राष्ट्रीय जलीय जीव है। चंबल नदी में जो महत्वपूर्ण नदियाँ आकर मिलती हैं उनमें चित्तौड़गढ़ जिले में भैंसरोड़गढ़ के निकट इसमें बामनी नदी आकर मिलती है। दाईं ओर से आने वाली सबसे लंबी नदी काली सिंध नदी है, जो कि मध्य प्रदेश से होते हुए अपनी सहायक नदियों का जल लेकर वह नोनेरा कोटा में आकर चंबल नदी में मिलती है। सवाई माधोपुर जिले में पलिया नामक स्थान पर पार्वती नदी आकर मिलती है।
और सवाई माधोपुर ज़िले में रामेश्वर नामक स्थान पर इसमें बनास तथा सीप नदी आकर मिलती है। सीप नदी और बनास नदी के संगम पर यहाँ पर त्रिवेणी संगम बनता है, जिसे रामेश्वर घाट के नाम से जाना जाता है। चंबल नदी में जब बामनी नदी भैंसरोड़गढ़ में आकर मिलती है तो चित्तौड़गढ़ में यह चूलिया जलप्रपात बनाती है। महत्वपूर्ण है चूलिया जलप्रपात, जो कि राजस्थान का सबसे ऊँचा जलप्रपात है, जिसकी ऊंचाई 18 मीटर है और समीप में ही रावत भाटा परमाणु बिजली घर है, जो कि कनाडा के सहयोग से 1965 में इसका निर्माण कार्य प्रारंभ हुआ था। राजस्थान में ही आधुनिक एकमात्र हैंगिंग ब्रिज चंबल नदी पर कोटा में स्थित है और इसकी कुल लंबाई डेढ़ किलोमीटर है। चलिए अब जानते हैं चंबल नदी पे बहुउद्देशीय बाँध परियोजनाएँ। चंबल नदी पर जो बाँध परियोजनाएँ हैं, उसमें चंबल में तीन चरणों में चार बांधों का निर्माण किया गया था। इसमें प्रथम चरण में गांधी सागर एवं कोटा बराज का निर्माण किया गया था। द्वितीय चरण में राणा प्रताप सागर बाँध चित्तौड़गढ़ में और तृतीय चरण में जवाहर सागर बाँध शुरू किया गया था। चंबल नदी विश्व की एकमात्र नदी है, जिसके 100 किलोमीटर के दायरे में ही तीन बाँध बनाए गए हैं और इन तीनों पर ही विद्युत उत्पादन किया जाता है। जो चंबल नदी परियोजना है, वह राजस्थान और मध्य प्रदेश की संयुक्त परियोजना है और दोनों की आधी आधी हिस्सेदारी इसमें है, जिसका कार्य 1952-54 में प्रारंभ हुआ था। सबसे पहले मध्य प्रदेश में गांधी सागर बाँध 1960 में मध्य प्रदेश के भानपुरा तहसील में बनाया गया था। यह बाँध चौरासीगढ़ से 8 किलोमीटर पहले एक घाटी में बनाया गया है। आगे चलने पर राणा प्रताप सागर बाँध है। यह गांधी सागर बाँध से 48 किलोमीटर आगे चित्तौड़गढ़ में चूलिया जलप्रपात के समीप रावत भाटा नामक स्थान पर 1970 में बनाया गया है। आगे चलने पर जवाहर सागर बाँध है, जो कि रावत भाटा से 38 किलोमीटर आगे कोटा के समीप बोरावास गाँव में बनाया गया है। जवाहर सागर, राणा प्रताप सागर और गांधी सागर विद्युत उत्पादन के लिए इनका निर्माण हुआ है और जो कोटा बराज है, वह सिंचाई कार्यों के लिए बनाया गया है और यह कोटा शहर के पास बनाया गया है। कोटा बराज चंबल का सिंचाई बाँध है। इससे सिंचाई के लिए दो नहरें निकाली गई हैं।
बाईं नहर कोटा बूंदी के लिए और दाईं नहर कोटा बारावे मध्य प्रदेश के लिए निकाली गई है। चलिए अब जानते हैं चंबल नदी की महत्वपूर्ण सहायक नदियों के बारे में। चंबल नदी की जो सहायक नदियाँ हैं, उसमें मध्य प्रदेश में शिवान, रेतम एवं शिप्रा प्रमुख हैं और राजस्थान में परवन, अल्निया, बनास, पार्वती, बामनी, कुराल, मेज, कुनू, सीप, काली सिंध, चाकन आदि प्रमुख हैं। बनास नदी चंबल नदी की सबसे बड़ी सहायक नदी है, जो कि बाईं ओर से आकर रामेश्वर घाट सवाई माधोपुर में आकर चंबल नदी में मिल जाती है और जो काली सिंध नदी है, वह चंबल नदी की दाईं ओर से आकर मिलने वाली सबसे लंबी सहायक नदी है। नोनेरा कोटा में आकर चंबल नदी में मिल जाती है। काली सिंध और आहू नदी के संगम पर सर्वश्रेष्ठ जलदुर्ग गागरोन स्थित है और काली नदी वे आहू के संगम को झालावाड़ में सामेला कहा जाता है। महत्वपूर्ण है जो त्रिवेणी संगम रामेश्वर घाट है, जो कि सवाई माधोपुर के पदरा गाँव में स्थित है, वह चंबल नदी, सीप नदी और बनास नदी के संगम पर बनता है। चलिए अब जानते हैं चंबल नदी की दाईं ओर से आकर मिलने वाली सबसे महत्वपूर्ण नदी काली सिंध नदी, जिसका उद्गम देवास मध्य प्रदेश के बागली गाँव की पहाड़ी से होता है और यह राजस्थान में प्रवेश रायपुर गाँव झालावाड़ में करती है और नानेरा कोटा में चंबल नदी में मिल जाती है। काली सिंध राजस्थान में 145 किलोमीटर तक बहती है। इसकी जो प्रमुख सहायक नदियाँ हैं, वह हैं आहू और परवन नदी, आमझर, चोली, उजाड़। आहू नदी जो कि काली सिंध नदी की सहायक नदी है, उसका उद्गम सुसनेर मध्य प्रदेश से होता है और यह राजस्थान में नंदपुर गाँव झालावाड़ में प्रवेश करती है और यहीं पर गागरोन के किले के पास झालावाड़ में यह काली सिंध नदी में मिल जाती है और दोनों के संगम पर गागरोन दुर्ग स्थित है। परवन नदी भी काली सिंध नदी की प्रमुख सहायक नदी है, जिसका उद्गम मध्य प्रदेश के मालवा के पठार से होता है और यह राजस्थान में प्रवेश खरीबोर गाँव झालावाड़ में इसका प्रवेश होता है और यह रामगढ़ कोटा में काली सिंध नदी में मिल जाती है। और इसी नदी पर बारां ज़िले में परवन परियोजना शुरू की गई है। इसकी सहायक नदियों में निमाज, धार और छापी प्रमुख नदियाँ हैं। तो यह भी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि शेरगढ़ अभ्यारण्य किस नदी के पास स्थित है तो उसका सही जवाब परवन नदी है। नेवज या निमाज नदी, जो कि परवन नदी की सहायक नदी है, इसका उद्गम मध्य प्रदेश में विंध्य पर्वत के उत्तरी भाग से निकलकर यह राजगढ़ मध्य प्रदेश ज़िले से होती हुई राजस्थान में झालावाड़ ज़िले में कोलूखेड़ी के निकट प्रवेश करती है। वे बारां तथा झालावाड़ की सीमा पर मवासा अकलेरा के निकट परवन नदी में मिल जाती है। पार्वती नदी, यह भी चंबल नदी की एक महत्वपूर्ण सहायक नदी है, जिसका उद्गम मध्य प्रदेश के सीहोर क्षेत्र से होता है, जो कि राजस्थान में करियाहाट बारां में नामक स्थान से प्रवेश करती है। यह पालियाकोटा में चंबल नदी में मिल जाती है और जो पार्वती बेसिन है, वह राजस्थान और मध्य प्रदेश राज्य के बीच एक प्राकृतिक सीमा का सृजन करती है। पार्वती नदी की जो प्रमुख सहायक नदियाँ हैं, उसमें लासी, बरनी, बेथली, अंधेरी, रेतड़ी, अहेरी, दुवराज, कूल, बिलास आदि प्रमुख हैं। अल्निया नदी, यह नदी कोटा में मुकुंदरा की पहाड़ियों से निकलती है और कोटा के नोटाना गाँव में यह नदी चंबल नदी में आकर मिल जाती है। कुनु नदी, इसका उद्गम मध्य प्रदेश के गुना से होता है और यह राजस्थान के बारां ज़िले के मूसेरी गाँव में राजस्थान में प्रवेश करती है। यह नदी राजस्थान में प्रवेश करने से पहले मध्य प्रदेश में 48 किलोमीटर बहती है। यह नदी बारां ज़िले में से पुनः मध्य प्रदेश में प्रवेश करती है और 24 किलोमीटर बहने के बाद यह कोटा के गोवर्धनपुरा गाँव में चंबल नदी में मिल जाती है। मेज नदी महत्वपूर्ण नदी है, जिसका उद्गम भीलवाड़ा ज़िले से होता है और भीलवाड़ा ज़िले से निकलकर यह बूंदी ज़िले में लाखेरी के निकट चंबल नदी में मिल जाती है। इसकी सहायक नदियों में बाजान, कुराल व मांगली हैं। तो यहाँ पर एक महत्वपूर्ण प्रश्न यह भी बनता है कि भीमलत जलप्रपात किस नदी पर बना है तो उसका सही जवाब है मांगली नदी पर। और यह मांगली नदी मेज की सहायक नदी है। कुराल नदी, जो कि मेज की ही सहायक नदी है, वह ऊपर माल के पठार से निकलकर बूंदी के पूर्व से बहती हुई चंबल में मिल जाती है। चंबल की एक अन्य महत्वपूर्ण सहायक नदी बामनी नदी, वापनी या ब्राह्मणी नदी है, जो कि चित्तौड़गढ़ ज़िले में हरिपुरा गाँव के निकट से निकलकर भैंसरोड़गढ़ के निकट चंबल नदी में मिल जाती है। महत्वपूर्ण है, जो भैंसरोड़गढ़ दुर्ग है, वह चंबल व बामनी नदियों के संगम पर स्थित है। और तो यहाँ पर यह प्रश्न भी महत्वपूर्ण बनता है कि बस्सी अभ्यारण्य किन नदियों के संगम पर स्थित है तो उसका सही जवाब है अरई व बामनी नदी के संगम पर बस्सी अभ्यारण्य स्थित है। तो अभी जो हमने सहायक नदियों को पढ़ा, उसमें चंबल नदी और कुन्नू, पार्वती, परवन, नेवाज, काली सिंध, आहू नदियों, इनका जो उद्गम है वह मध्य प्रदेश से होता है। और इस तरीके से नदी प्रवाहित होते हुए उत्तर प्रदेश में प्रवेश कर इटावा के मुरादगंज में जाकर यमुना नदी में जाकर मिल जाती है और यमुना नदी गंगा नदी में जाकर मिल जाती है और गंगा नदी अपना जल बंगाल की खाड़ी तक ले जाती है। इस तरीके से इस प्रवाह तंत्र की पूरी प्रक्रिया संपन्न होती है। अगर साथियों, आप चंबल नदी की सहायक नदियों को याद रखना चाहते हैं तो उसके लिए आप इस इजी ट्रिक का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके लिए आपको एक लाइन याद रखनी पड़ेगी। माँ पापा ने गुस्से में आज चीकू को बार बार काले घोड़े पर से हटाया। इससे कैसे? माँ से आपको याद रखना है मांगली नदी, पापा से आपको याद रखना है पार्वती नदी, ने से आपको याद रखना है नेवाज या निवाज नदी, गुस्से से आपको याद रखना है गुंजाली नदी, मे से आपको याद रखना है मेज नदी, आज से आपको याद रखना है आहू नदी, चीकू से आपको याद रखना है चाकन, कुनू, कुराल नदी, बार से आपको याद रखना है बनास नदी, बार से ही आपको याद रखना है बामनी या ब्राह्मणी नदी, काले से आपको याद रखना है काली सिंध नदी, घोड़े से आपको याद रखना है घोड़ा पछाड़ नदी, पर से आपको याद रखना है परवन नदी, से से आपको याद रखना है सीप नदी। तो इस तरीके से चंबल नदी की कई सहायक नदियाँ हैं, पर इस विषय में उन्हीं सहायक नदियों के ऊपर चर्चा की गई है जो महत्वपूर्ण हैं और जिन पर परीक्षा में प्रश्न बनते हैं। तो हम उम्मीद करते हैं कि आपको यह जानकारी अच्छी लगी होगी और अगर आपके कोई सुझाव हैं तो वह आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर ज़रूर बताएँ। परीक्षाओं की तैयारी के साथ साथ अपना ज्ञान बढ़ाने के लिए बने रहें हमारे साथ। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
साथियों प्लीज ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन पे क्लिक करें जिससे आपकी कोई क्लास मिस न हो।
PhadO OnlinE आपका बहुत बहुत धन्यवाद।